हम्म हाँ जी बेटा, ऑडियो वीडियो विजिबल है? ठीक है बेटा, स्टार्ट करते हैं हम हमारा नया टॉपिक, जिसको मैंने बोला था कि अभी हम स्टार्ट करेंगे उसको कॉम्पोजिशन स्कीम। हम स्टार्ट करते हैं कॉम्पोजिशन स्कीम इन gst. अब बेटा कॉम्पोजिशन स्कीम होती क्या है, मतलब क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी, क्या चीज़ है ये, हमने देख तो लिया, ठीक है कॉम्पोजिशन स्कीम है, बट है क्या चीज़ ये, ठीक है देखते हैं। तो बेटा जैसे जै-, पूरा gst जो लॉ है ना बेटा, पूरा gst लॉ वो कई सारे पार्ट्स में डिवाइडेड है। जैसे मतलब स-, स-, अल्टीमेटली पर्पज एक ही है कि gst चार्ज करना। लेकिन बेटा क्या हुआ ना, जैसे एक तो हो गया बेटा नॉर्मल टैक्स पेयर हमारे होते हैं, जो नॉर्मल टैक्स पेयर होते हैं, ये हमारे एक हो गए। अब चाहे बेटा इसमें आप कह लो कि वो फॉरवर्ड चार्ज वाले हैं, फॉरवर्ड चार्ज है, या वो आपके रिवर्स चार्ज है, इससे तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि बेटा यहाँ पे ना एज सच कोई कंडीशन नहीं है। आप स-, सप्लाई करोगे आपको gst देना है, सप्लाई रिसीव करोगे यहाँ पे आपको gst देना है। क्लियर? ठीक है बेटा। तो लेकिन अब जैसे क्या होता है ना बेटा, जैसे कुछ लोग होते हैं, जैसे मान लो मैं एग्जांपल दूं, एक छोटा कोई ट्रेडर है, ट्रेडर जैसे ट्रेडर कह लो या फिर कह लो ये जो, आ, छोटी छोटी कन्फेक्शनरीज की शॉप्स होती हैं, या फिर कह लो कि मतलब कोई छोटा मोटा बिजनेस है, उन लोगों के पास प्रॉब्लम ये होती है कि उनका मार्जिन होता है बहुत कम। जैसे मैं एग्जांपल लूँ, अगर एक ट्रेडर है, ट्रेडर कौन होता है बेटा? जो सामान खरीदता है और बेच देता है। एक ट्रेडर है जो सपोज करो उसकी किराना की दुकान है, किराना, वो क्या करता है, सामान खरीदता है, जैसे एग्जांपल लेते हैं आटा खरीदता है, वो आटा खरीद के लाया वो मान लेते हैं पच्चीस रुपए किलो, वो आगे उसको कितने बेच देता है, छब्बीस रुपए किलो में।
या फिर कुछ भी रेट ले लो बेटा, अट्ठाईस रुपये ले लो, ठीक है। उसका प्रॉफिट कितना है बेटा? उसका प्रॉफिट है तीन रुपए पर किलो, ठीक है। अब इसने साल भर में कितना, एक हजार किलो मान लो आटा बेचा, तो इसको प्रॉफिट कितना हुआ? इसको प्रॉफिट हुआ तीन हजार रुपए का आटा के ऊपर। ऐसे ऐसे करके मान लो दस बारह प्रोडक्ट्स हैं उसके पास जिसके ऊपर वो पैसे कमाता है। अब बात ये आती है कि बेटा जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, इसका जो बिजनेस है टोटल वो है सपोज करो पचास लाख रुपए का साल का। बिजनेस की बात कर रहा हूं बेटा, टर्नओवर की बात, ठीक है। लेकिन उसका जो प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट वो कितना है, वो सपोज करो है पांच लाख रुपए। अब ये कहता है मोदी जी से कि सर पांच लाख रुपए मैं साल का कमाता हूं, जिसमें मेरा इलेक्ट्रिसिटी बिल भी है, दुकान का किराया भी है, प्रॉफिट की ना तीन हजार रुपये मिले, तो इस पे इसको इलेक्ट्रिसिटी बिल भी देना है, दुकान का किराया भी देना है, उसने दुकान पे एक लड़का रखा हुआ है वो भी देना है। हम्म तो अब दिक्कत ये आती है बेटा, सरकार कहती है कि अगर आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट बीस लाख रुपए से ज़्यादा है तो आपको gst नंबर लेना है। इसकी टर्नओवर पचास लाख रुपए है तो इसको भी gst नंबर लेना पड़ेगा। लेकिन ये कह रहा है कि सर मेरे को बच क्या रहा है यहाँ पे, मुझे तो कुछ प्रॉफिट ही नहीं है, उसमें से gst आप और ले लो, gst लगाओगे तो मेरे कस्टमर कम हो जाएंगे, बोलेंगे तुम महंगा बेच रहे हो, अगर मैं उनसे उनसे gst चार्ज करूंगा तो। सरकार कहती बात तो तुम्हारी ठीक है, लेकिन क्या, और दूसरी बात जो भी gst, अब इसका इसको क्या आता है, इसको बेचना आता है, क्या आटा बेचना आता है इसको, इसको थोड़ी ना आता है कि gst नंबर कैसे लिया जाएगा, रिटर्न कैसे फाइल होगी, कितने पैसे जाएंगे, क्या उसको थोड़ी ना पता है। सारा हिसाब किताब रखना पड़ेगा कि हाँ आपने इस महीने में इतना बिजनेस किया, आपने इस महीने में इतना बिजनेस किया, कितना खरीदा, कितना आईटीसी आया, वो सब देखना पड़ेगा। उसके लिए क्या रहा सर, अलग से एक बंदा रखना पड़ेगा जिसको कम से कम मुझे बीस हजार रुपये देने पड़ेंगे महीने के। बीस हजार मल्टीप्लाई बाय बारह, सॉरी इंटू बारह, कितना हो गया, ढाई लाख रुपए, ये हो गया मोटा मोटी। तो ये बोलेगा मिस्टर एक्स, बोलेगा सर मैं बिजनेस कर ही क्यों रहा हूं, मुझे क्या बच रहा है, कुछ नहीं। पांच लाख रुपए में से ढाई लाख रुपए तो जो gst का काम कर रहा है वो ले जा रहा है, अकाउंटिंग जो मेरी संभाल रहा है वो लेके जा रहा है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल, रेंट, लड़, जो लड़का मैंने रखा हुआ उसका किराया, उसका उसकी सैलरी, मैं ट्रैवलिंग में जो पैसा खर्च कर रहा हूँ वो सब, मैं कमा क्या रहा हूँ सर, सब तो जा ही रहा है, मैं तो जीरो बचा बचा पा रहा हूँ।
सरकार कहती बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है, चलो एक काम करते हैं, तुम्हारे लिए कुछ निकालते हैं। सरकार ने बोला तुम एक काम करो, नॉर्मल सिनेरियो में क्या होता है बेटा, नॉर्मल में होता है आप सप्लाई कर रहे हो, अच्छा इसको हम पीछे पीछे वाली स्लाइड से समझते हैं, यहाँ से जल्दी समझ में आएगा। हाँ, इस एग्जांपल की बात करते हैं। सरकार ने कहा कि तुम एक काम करो, जैसे नॉर्मल में क्या होता है कि नॉर्मल में अगर मान लो ये जोहरा जो है ये नॉर्मल टैक्स पेयर है, ठीक है, रेगुलर टैक्स पेयर बोल सकते हैं, नॉर्मल बोल सकते हैं टैक्स पेयर, ठीक है। ये क्या कहता है कि आपने ये जो सामान बेचा है आगे, ये वाला, ये आपने बाय भी किया होगा, जब बाय किया होगा आपने तो वहां पे आपने gst पे किया होगा, किसको, जिससे खरीदा है सामान, ठीक है, सेलर से। तो जो gst है ना वो आईटीसी बन जाएगा आपका, उसका हम आपको बेनिफिट देंगे। और आपकी लाइबिलिटी कितनी है, बाईस हजार पांच सौ, बाईस हजार पांच सौ, eighty six thousand four hundred. आप अपना आईटीसी इस लाइबिलिटी में से माइनस कर दो। हमने पहले क्लास में करा था रजिस्ट्रेशन के चैप्टर में किया था ना, ज्वेलरी के एग्जाम्पल में किया था हमने, ठीक है। तो ये आप यहां से माइनस करके जो बचेगा वो आप हमें पे कर दो, जो बचेगा वो आप हमें पे कर दो। ये है आम जिंदगी। अब हम देखते हैं कॉम्पोजिशन की जिंदगी। कॉम्पोजिशन में सरकार कहती है, सबसे क्या कहती है, कहती है नो आईटीसी, कहती है आप कॉम्पोजिशन स्कीम ले लो लेकिन उसमें आपको आईटीसी नहीं मिलेगा। उसने बोला ठीक है, और आपको नो बुक्स ऑफ अकाउंट्स, यहां पे क्या होगा, आपको पूरा लेखा जोखा रखना पड़ेगा, कितने की सेल हुई, किसको की गई, क्या बिल नंबर था, कहां पे की गई, किससे खरीदा, कितने का खरीदा, कब पे-, पेमेंट गई उसको, क्या gst नंबर था उसका, वो सब यहां पे मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। लेकिन सरकार ने बोला यहां पे नो बुक्स ऑफ अकाउंट, पहली चीज नो आईटीसी, दूसरी चीज नो बुक्स ऑफ अकाउंट, ठीक है।
तीसरा, क्वार्टरली रिटर्न। उधर क्या होता है हमारे पास, मंथली रिटर्न है और क्वार्टरली रिटर्न्स हैं, लेकिन मंथली रिटर्न्स मंथली ही जाएगी, ठीक है। यहाँ पे सरकार कहती है आपको दिक्कत ही नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ तीन महीने में एक बार हमें बता दो आपने बिजनेस कितना किया, और उसके ऊपर जो भी आपका रेट बनता है एक परसेंट या तीन परसेंट या पाँच परसेंट, आप उसके हिसाब से हमें gst दे दो। जो भी रेट है एप्लीकेबल उसके हिसाब से आप हमें gst दे दो, लेकिन आईटीसी नहीं मिलेगा, ठीक है। बस बता दो बेचा कितने का है, इतने का बेचा है, उसके बाद जो भी अमाउंट बनता है वो टैक्स पे कर दो आप हमें। क्लियर? अब एक बात बताइए, क्या ये बंदा दिल्ली से मुंबई सामान बेच सकता है? सोचिए, क्या ये बंदा दिल्ली से मुंबई सामान बेच सकता है? The answer is no. क्यों? क्योंकि फिर तो आपको नंबर लेना पड़ जाएगा। सॉरी सॉरी नंबर तो है ही है। एक सेकंड देना बेटा। हम्म, तो कॉम्पोजिशन में इंटरस्टेट सप्लाई नहीं, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, और क्या चीज थी, हाँ इधर आपके पास ये होता है कि दो करोड़ रुपए तक आप कॉम्पोजिशन स्कीम ले सकते हो, ठीक है। दो करोड़ तक आप कॉम्पोजिशन स्कीम ले सकते हो। तो अब हम पढ़ते हैं इसके लॉ को। लॉ क्या कहता है पढ़िए एक बार, कानून क्या कहता है पढ़िए एक बार।
हम्म। कहता है a supplier registered under GST law is required to pay GST at notified rates. बिल्कुल सही। Further he shall he shall adhere to all the procedures and compliances under the law. उसको सारे कानून मानने पड़ेंगे। और now in the case of small tax payer the high rate of GST as well as huge unnecessary procedural requirements creates hassle which thwarts the registered person from following the provisions diligently. क्या कह रहा है? कह रहा है कि अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हैं तो आपको सारा काम करना है, टैक्स पे करना है, कंप्लायंसेस पूरे करने हैं, प्रोसीजरल पूरा टास्क होना चाहिए आपका, एक एक चीज पूरी होनी, कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। जिससे क्या होता है बेटा, जिससे क्या होता है कि ये सब इनके ऊपर प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि वो अपना बिजनेस करें या कंप्लायंसेस फुलफिल करें, ठीक है। So in order to bring simplicity and to reduce the compliance cost for the small taxpayer, a simplified scheme has been introduced under section 10 of CGST Act called as a composition levy or composition scheme. समझ में आ गया बेटा कि क्या प्रॉब्लम थी और कैसे उसको सॉल्व किया जा रहा है। हमने इससे पहले वाली स्लाइड में सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं लेमैन लैंग्वेज में, अब हम पढ़ रहे हैं लॉ की लैंग्वेज, ठीक है बेटा। ये आपकी बिल्कुल और बिल्कुल ऑप्शनल स्कीम है। A composition scheme is optional and the eligible person who has opted the scheme can pay GST at the prescribed percentage which is very nominal of his turnover every quarter. यही सब हमने पहले पढ़ा था, मैंने आपको सही से बताया ना बेटा। क्वार्टरली है, नो IT, अच्छा नो IT से भी आते हैं, और मिनिमल रेट है, instead of paying tax at a normal rate. पहली चीज आपको नॉर्मल रेट पे, रेट पे टैक्स नहीं देना। दूसरी चीज आपको हायर से, अ, अ, एक नॉर्मल रेट मिलेगा, एक परसेंट या दो परसेंट जो मैंने आपको बताया अभी, हम पढ़ेंगे भी कौन क्या रेट मिलेगा आपको, ठीक है। अब आगे चलते हैं। I hope आपको मतलब समझ में आ गया होगा कि what is the meaning of composition scheme और क्यों लाया गया उसको। मेरा पॉइंट था पहले आपको समझाना कि वो उसको लाया क्यों गया, ठीक है। Tax payable under composition scheme कैसे होता है? Section 10(1 has been amended in the following manner with a view of remove any interpretational ambiguity and stipulate that the composition taxpayer shall pay tax as a, at a, as a percentage of their turnover.
क्या लिखा हुआ है? Shall pay tax as a percentage of their turnover instead of the tax payable on the invoice value of the transaction under section 9. The section 9 is applicable to regular taxpayer. अब ये जो सेक्शन है बेटा, ये रेगुलर टैक्स पेयर के लिए, और उसमें क्या होता है कि जो इनवॉइस पे वैल्यू है उस पर टैक्स पे करना है, यहाँ पे इनवॉइस ही नहीं होता। तो जो आपकी टर्नओवर है, आपने सामान समझो बिजनेस किया 10 लाख रुपए का पूरे क्वार्टर में, 3 महीने में 10 लाख का 1% हो गया आपका 10,000 रुपए, सरकार को पे कर दो और जयराम जी की कर लो, ठीक है। A registered person who has opted for composition scheme levy is not permitted to collect GST. अब कलेक्ट gst का मतलब क्या हो गया? आप आईटीसी ले नहीं सकते, तो इसका मतलब क्या हुआ? आप तो gst भी नहीं ले सकते उधर से, आगे से, पीछे से जो जब आप सामान बेच रहे हो ना, उससे भी gst नहीं ले सकते आप। हम्म, यहाँ पे अगर मैं लिखूं नो कलेक्शन ऑफ gst, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है? A composition scheme person can not avail the benefits of ITC. हमने पहले लिखा हुआ है ना तो आप आईटीसी ले सकते हो, ना ही अपना gst का जो कॉस्ट है वो आगे पास कर सकते हो। जनरली क्या होता है नॉर्मल में तो ये होता है ना कि जैसे मैं सप्लायर हूं, मैं आपको सर्विस दे रहा हूं, तो मैं gst आपसे कलेक्ट कर लूंगा और जो मैंने पीछे पे किया है उसका मैं बेनिफिट लेकर के जो डिफरेंशियल होगा वो गवर्नमेंट को पे कर दूंगा। कॉम्पोजिशन में हैसल कम करना है तो ठीक है यार, एक काम करो ना, अपनी टर्नओवर का एक, एक परसेंट मुझे टैक्स दे दो, खत्म करो बात, लेकिन वो आप आगे पास ऑन बर्डन नहीं करोगे, ठीक है। Under the composition levy quarterly return is uploaded in the form GSTR 4 on और before eighteenth, eighteenth, eighteenth succeeding the quarter. अगर आपका क्वार्टर है मान लो 1 अप्रैल से 30 जून का, तो सक्सीडिंग कौन सी डेट आएगी? 18 जुलाई को तक, को, को तो नहीं बोल सकते, 18 जुलाई तक आपको अपना GSTR 4 फाइल करना है बताने के लिए कि मैंने 10 लाख का बिजनेस किया है और 10 लाख रुपए के ऊपर 1% मान लो gst लगता है, वो हो गया आपका 10,000 रुपए। बेटा कोई डाउट हो तो बता दो अब।